खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए K9MEDIA. सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
में पिछड़ा वर्ग सम्मान समारोह आयोजित किया जा रहा है, जिसका निमंत्रण देने के लिए हरियाणा विधानसभा के डिप्टी स्पीकर RANBIR गंगवा जी GOHANA में कार्यकर्ताओं के साथ मौजूद हैं और हमारे साथ भी मौजूद हैं। सर, पिछड़ा वर्ग जो सम्मान समारोह आयोजित किया जा रहा है, कौन उसमें चीफ गेस्ट और क्या उम्मीद लेकर चल रहे हैं?
देखिए, पंद्रह मार्च को पुराना गवर्नमेंट कॉलेज के मैदान के अंदर, HISAR के अंदर माननीय मनोहर लाल जी मुख्यमंत्री हरियाणा का सम्मान समारोह पिछड़ा वर्ग द्वारा किया जा रहा है। और खासकर जब से माननीय मनोहर लाल जी इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं, तब से BACKWARD क्लास अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है, क्योंकि जिस तरीके की जो उनकी सोच है, सबको साथ सबका विकास, और ख़ासकर माननीय मुख्यमंत्री महोदय का ये मानना है कि उनकी सोच है कि अंतिम व्यक्ति तक सरकारी सेवाओं का लाभ पहुंचे। अंत्योदय स्कीम, इसीलिए वो कहते हैं अंत्योदय के को लेकर के जो वो चल रहे हैं, क्योंकि जब तक समाज के हर वर्ग का उत्थान नहीं होगा तब तक कोई भी प्रदेश, कोई भी समाज, कोई भी राष्ट्र उन्नति नहीं कर सकता। इसलिए <clears throat> उन्होंने मेरिट के आधार पर नौकरियां देने का काम किया और जिस जिस परिवार के अंदर नौकरी नहीं थी उनको पाँच नंबर एक्स्ट्रा देने का काम भी माननीय मनोहर लाल जी ने एक नई परंपरा शुरू करने का काम जो है वो किया, जिससे आज जो खासकर जो BACKWARD क्लास के लोग हैं, जो मोस्ट BACKWARD है, उसके अंदर ना तो कोई फाइनेंशियल तौर पर कोई ज़्यादा उनकी मजबूत हालात है और ना ही राजनीति के अंदर कोई ज़्यादा लोग उनके अंदर है, और उनको सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिला है। और उनके आज जो बच्चे हैं वो न केवल BACKWARD क्लास के अंदर बल्कि जो योग्य बच्चे थे वो जनरल का जनरल कैटेगरी के अंदर भी भर्ती हुए हैं। पहले जहां ये कह दिया जाता था कि थोड़े बहुत भर्ती करके और ज़्यादातर जो है वैकेंसीज खाली छोड़ दी जाती थी कि इस वर्ग के अंदर योग्य उम्मीदवार ना मिलने के कारण ये पद रिक्त छोड़े जाते हैं। आज क्योंकि मेरिट के आधार पे कर दिया, क्योंकि उनकी सिफारिश नहीं थी इसलिए आज मेरिट के आधार पे कर दिया, तो जो BACKWARD के बच्चे और जनरल कैटेगरी के अंदर भी जो भर्ती हो रहे हैं। और इसके साथ साथ जो मोस्ट BACKWARD को सरकार के अंदर शामिल करके भी जो छब्बीस नवंबर को जो ऐतिहासिक दिन होता है, हमारा संवैधानिक दिवस होता है, उसके ऊपर सर्वसम्मति से डिप्टी स्पीकर बना करके पूरे BACKWARD समाज का सम्मान करने का काम किया। इसके लिए भी उनका हम आभार व्यक्त करेंगे। वहीं जो पिछड़ा वर्ग की जो मांगे हैं वो भी तमाम जो है माननीय मुख्यमंत्री महोदय के सामने रखने का काम करेंगे। और पहली बार ऐसी सोच वाला मुख्यमंत्री हरियाणा प्रदेश का है जो हर वर्ग का सोचता है और ख़ासकर जो वंचित वर्ग के का जो है उनको ज़्यादा चिंता रहती है, इसलिए जो मांग जो पिछड़ा वर्ग की है वो भी उनके सामने रखने का काम करेंगे।
सरकार को गंगवा जी सौ दिन से ज़्यादा ही हो चुके हैं, तो क्या क्या मानते हैं किस तरह का कामकाज सरकार का अब तक करा?
निश्चित रूप से एक बहुत ही बढ़िया जो घोषणा पत्र जो लोगों के सामने रख करके सरकार आई थी उसको पूरा करने की दिशा में कदम उठाए जा रहे हैं। चाहे बुढ़ापा पेंशन बढ़ाने की बात हो, दो हज़ार थी उनको साढ़े बाईस सौ कर दी, आगे भी उनको जो है महंगाई के साथ जोड़ने का काम किया है। जो जो महंगाई बढ़ेगी वो बुढ़ापा पेंशन जो है वो बढ़ेगी। और इसके साथ साथ अभी जो बजट पेश हुआ है उसको भी अंदर भी एक नई परंपरा माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने डालने का काम किया है कि तमाम विधायकों से प्री बजट चर्चा करके उसके ऊपर और वो तमाम सुझाव जो फिजिबल हो सकते थे, जो अच्छे सुझाव थे, उनको बजट के अंदर शामिल करने का काम किया है। न केवल विधायकों से बल्कि किसानों से भी, व्यापारियों से भी, तमाम वर्ग के लोगों से चर्चा करके उसके बाद में बजट बनाने का काम किया है। एक लाख तिरतालीस हज़ार करोड़ का बजट, रिकॉर्ड बजट जो है उन्होंने पेश करने का काम किया है, जिससे विकास को और ज़्यादा गति मिलेगी और हरियाणा प्रदेश उन्नति की राह पे होगा।
सर, विपक्ष की बात की जाए, विपक्ष आरोप लगा रहा है, सरकार को पूरी तरह से फेलियर बता रहा है, प्रदेश को विकास की जगह नहीं बल्कि विनाश की जगह बीजेपी सरकार ले जा रही है।
अब सरकार विपक्ष को तो केवल और केवल आलोचना करने का से मतलब है। आज इस बजट के अंदर आप अगर देखेंगे तो जहां अभी सरकार बनने के बाद में जहां बुढ़ापा पेंशन भी बढ़ाने का काम किया है, चार हज़ार प्ले स्कूल अभी जो सरकार बना रही है, जिससे तीन से पाँच साल के बच्चे उसके अंदर पढ़ेंगे और प्राइवेट स्कूलों के अंदर जाते थे ताकि बच्चे सरकारी स्कूल के अंदर भी उनको जो है पूरी सुविधाएं उनको मिले। और किसानों की जो एमएसपी पे जो फसल जो है वो खरीद सुनिश्चित करने की बात कही गई है। एससी और बीसी के लिए भी जो ना विशेष तौर से बजट के अंदर प्रावधान रखा गया है। एसवाईएल का निर्णय जैसे ही हमारे पक्ष में कोर्ट से आ भी गया है और अगर वो थोड़ा लिटिगेशन के अंदर अभी है, जैसे ही पूरी हो जाएगी तो सौ करोड़ रुपए उसका भी प्रावधान उस बजट के अंदर रखा गया है। तो तमाम वर्गों का ध्यान इस बजट के अंदर रखा गया है और पाँच पाँच करोड़ रुपए हर एक विधायक को सरकार बनते ही माननीय मुख्यमंत्री ने कहा, चाहे कोई विपक्ष का विधायक है चाहे पक्ष का है, पाँच पाँच करोड़ के काम हर हल्के के अंदर दो, हम करवाने का काम करेंगे। इससे बढ़िया और क्या हो सकता है?
विधायक बलराज कुंडू भी सरकार पर कई तरह के आरोप लगा रहे हैं।
आरोप तो कोई किसी पे भी लगा सकता है, जब तक बगैर तथ्य के अगर कोई आरोप लगाता है तो उसका कोई मीनिंग नहीं होता। तथ्य सहित कोई आरोप लगाए तो चाहे माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने भी सदन के अंदर आश्वासन दिलाया है कि चाहे कोई भी हो, कितना भी बड़ा हो, उसके खिलाफ जो है जांच भी होगी, कार्रवाई भी होगी। जहां तक बलराज कुंडू जी ने जो आरोप लगाए उसमें तथ्यों सहित माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने बताने का काम किया कि इसके अंदर तो ये तथ्य है, इसके अंदर कुछ है ही नहीं। अगर कुछ हो ही ना, बगैर तथ्य के कोई किसी पे लगाए,
सर इस मामले में फिर सीबीआई जांच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए आपकी तरफ से?
किस मामले में?
जिस बलराज कुंडू एक आरोप लगा रहे तो।
तो कोई जांच कमेटी उठा देनी चाहिए।
आज आज कोई आप किसी पे आरोप लगा दें कि इस प्रधान जी ने ये कर लिया, उस पर सीबीआई जांच बिठा दें, कोई तथ्य तो दोगे?
वो तो यही कह रहे हैं सर, हम नहीं कह रहे।
मैं कोई तथ्य तथ्य रखे तथ्य रखे मुख्यमंत्री महोदय ने फ्लोर ऑफ द हाउस के अंदर उन्होंने बताया कि जिस जो आप आरोप लगा रहे हैं उन सालों के अंदर जिस चीरे के आप आरोप लगा रहे हैं, ये ये प्राइवेट मिलों के अंदर भी वही रेट में क्या है? केवल एक मिल की बात नहीं है, आप किसी आदमी पे वैसे ही आधारहीन कोई आरोप लगा दे तो उसका कोई मीनिंग नहीं होता। चलते चलते आदमी कोई आरोप लगा देगा तो उस पर कोई एस I S I T गठित नहीं होगी, कोई सीबीआई जांच नहीं होगी। जांच अगर होगी तो आप कोई तथ्य उपलब्ध कराएंगे तो उसकी जांच होगी।
सर, प्रदेश में कोरोना वायरस दोबारा से फैलने की तैयारी तैयारी कर चुका है और कई जगह देखने मामले भी सामने आए हैं, रोहतक में भी एक मामला सामने आया। किस तरह की तैयारियां कर रखी है सरकार ने और क्या इसको रोकने की पूरी तरीके से तैयारी है?
हेल्थ डिपार्टमेंट इसके लिए पूरी तरह से सचेत है, मॉनिटरिंग कर रहा है और जहां सेंटर का जो हेल्थ डिपार्टमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट इसको मॉनिटरिंग कर रही है। हमारा हरियाणा स्टेट के भी तमाम डॉक्टर्स को अभी हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज जी, उन्होंने हाउस के अंदर भी बताया कि सबको निर्देश दे दिए गए हैं और लोगों को उसके लिए अवेयर करने के लिए भी प्रचार किया जा रहा है और इस बात पे पूर्ण निगरानी रखी जा रही है कि किसी तरीके की कोई दिक्कत परेशानी प्रदेश के अंदर ना हो।
यहाँ पे कुछ BACKWORD समाज ने अपनी समस्याएं रखी हैं कि टिकट टिकटों में अब की बार भी फिर भी धोखाधड़ी हुई है, कुछ न कुछ उनके साथ धोखाधड़ी की गई है, SONIPAT जिले में खासकर टिकट नहीं दी गई, तो अगली बार क्या रहने वाला है इसका भविष्य?
प्रदेश का मामला होता है, टिकट का कोई एक ज़िले का या एक टिकट का नहीं होता, प्रदेश की बात है। जो मोस्ट BACKWORD की बात कर रहे थे, आज भी अगर मैं बात करूं तो मोस्ट BACKWORD के ही दो एमएलए जो है भारतीय जनता पार्टी के है, ना ही तो कांग्रेस में है और ना ही दूसरी पार्टियों के अंदर है। जिसमें मैंने पहले कहा, ये जो सरकार पहली ऐसी सरकार है जो अंत्योदय पे काम करती है, वंचित वर्ग के लिए, जो अति पिछड़ा वर्ग है उसके लिए काम कर रही है, उसके लिए कदम उठाने का भी काम कर रही है। बाकी जो डिमांड्स जो आ, समाज की है, जहां हम माननीय मुख्यमंत्री महोदय का सम्मान करने का काम करेंगे, वहीं तमाम जो हमारी जो डिमांड है वो भी उनका सामने रखने का काम करेंगे।
कहीं ना कहीं चुनाव में BACKWORD वोट बैंक बीजेपी से खिसका है, अब की बार देखने को मिला है, ज़्यादातर सीटें हारी हैं, कहीं ना कहीं वोट बैंक के कारण ही हारी हैं।
नहीं, जो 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 BACKWORD BACKWORD अगर आप तथ्य के आधार पर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा अगर कोई पार्टी के साथ खड़ा रहा है तो BACKWORD वोट ही जो सबसे ज़्यादा मिले हैं।
BACKWORD वोट बैंक खिसका है तभी तो ये हार हुई है।
आप नज़र मार कर देख लीजिए, आप तथ्यों के आधार पर बात करें। ये ठीक है कि जितनी उम्मीद हम सीटों की कर रहे थे वो नहीं आई, लेकिन वोट परसेंटेज भी कहीं न कहीं प्रदेश के अंदर बढ़ा है भारतीय जनता पार्टी का।
सर, आपका मानना है BACKWORD समाज ने बीजेपी का साथ दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं BACKWORD समाज में एक नाराजगी तो दिखाई दे रही है, उस नाराजगी को किस तरह से दूर किया जाएगा?
मैं मैंने मैंने कहा तो है कि अभी अगर आ, सरकार के अंदर भी कोई शामिल किया है तो भारतीय जनता पार्टी ने शामिल किया है।
विधायक हैं अगर जे मोस्ट BACKWORD के तो भी भारतीय जनता पार्टी की हैं और सरकार इसके प्रति पूरा माननीय खासकर जो मुख्यमंत्री महोदय हैं वो BACKWARD समाज को पूरा मान सम्मान देने का काजू काम करते हैं।
ये थे हमारे साथ डिप्टी स्पीकर RANBIR गंगवा। K9MEDIA के लिए गोहाना से राजेंद्र कुमार के साथ अरुण दोन की रिपोर्ट।